तो ये है जादुई डॉल की कहानी part 2. और अगर आपको ये part 2 अच्छा लगे तो आप इस वीडियो को लाइक करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। तो शुरू करते हैं part 2. कहाँ चली गई मेरी डॉल? यहीं पर तो मैंने रखी थी, कहाँ चली गई? फिर वो पूरे घर में अपनी डॉल को, मैंने पूरे घर में देख लिया, मेरी डॉल मुझे कहीं नहीं मिली। हाँ बस इस स्टोर रूम रह गया, स्टोर रूम में, वैसे स्टोर रूम में कौन रख सकता है, लेकिन जाके देख लेती हूँ। और स्टोर रूम में उसने जो देखा उसे देखकर वो हक्का बक्का रह गई। उसने देखा कि सोफ़ा पे उसकी डॉल बैठी हुई है। इसे देखकर वो बहुत डर गई और अपनी डॉल को उठाकर उसने फिर से बेड पे रख उसने फिर से अपनी डॉल को बेड पे रखा और वो दोबारा खाना खाने चली गई। वहीं उसकी मम्मी ने आवाज़ लगाई, बेटा बेटा तुम खाना खा रही थी, कहाँ चली गई? उसने कहा, मम्मी आ रही हूँ, अभी रुको। मम्मी मैं आ गई। बेटा आप कहाँ चले गए थे? देखो आपका पूरा खाना ठंडा हुआ जा रहा है। हाँ मम्मी खा रही हूँ। फिर वो खाना खाने लगती है। फिर बाद में वो अपनी डॉल के बारे में भूल जाती है और टीवी देखने लगती है। फिर देखते ही देखते बहुत देर हो जाती है, नौ बज जाते हैं। तो उसकी मम्मी कहती हैं, बेटा बहुत देर हो गई है, आप सो जाओ जाकर, मैं आ ही रही हूँ सोने। वो कहती है, ठीक है मम्मी मैं जा रही हूँ। और वो जाकर अपने बेड पे लेट जाती है और उसे याद आता है, हाँ मैंने अपनी डॉल को इधर रखा था, बारह बजने वाले हैं, अब मैं देखूँगी मेरी डॉल उठ के जाती है कहीं पर या फिर नहीं। और वो यही सोचती रहती है, सोचती रहती है और उसकी आँख लग जाती है। और जब उसकी आँख खुलती है तो वो देखती है कि करेक्ट बारह बज चुकी हैं। फिर उसके बाद वो जगती रहती है और अपनी डॉल की तरफ देखती रहती है, लेकिन तब तो कुछ नहीं होता। तो वो सोचती है कुछ नहीं होगा, कल मुझे ऐसी वहम हुआ होगा, मुझे सपना आया होगा, तो वो सो जाती है फिर। लेकिन थोड़ी देर बाद जैसी उसकी आँख लगी थी उसे फिर से किसी के रोने की आवाज़ आती है। कोई कह रहा था, नव्या नव्या मुझे बचाओ, नव्या मुझे बचाओ, मुझे मार रही है नव्या नव्या। वो डर जाती है, ये क्या हो रहा है, कौन बोल रहा है, कौन बोल रहा है, लगता है मेरी डॉल है, मुझे जाना होगा। वो डर के उठती है और जो वो देखती है, उसने देखा कि उसके बेड के बगल में ही एक सुंदर सी परी रात उसकी डॉल को कुछ कह रही थी। जब तक वो बेड से उठी और उसके पास, तब तक वो परी वहाँ से गायब हो गई। और उसने चिल्लाया, डॉल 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 सुनो मेरी बात। और डॉल उसकी तरफ मुड़ी और उसने कहा, नव्या मेरे पास बहुत कम समय है, मैं फिर से डॉल बनने वाली हूँ, कुछ करो। और दोपहर में मैं इसलिए गायब हो गई थी क्योंकि वो परी मुझे उठा कर ले गई थी, कुछ करो कुछ करो, मुझे बचा लो, वो मुझे मार देगी, वो मुझे मार देगी। मुझे शुरू से बताओ, तुम्हें कौन मारना चाहता है? वो परी तुम्हें क्यों मारना चाहती है, क्यों मारना चाहती है वो? तुम्हारे पास बहुत कम समय है, जल्दी बताओ। मैं आज तुम्हें नहीं बता पाऊंगी, मैं नहीं बता सकती, बहुत कम समय है, बहुत कम समय है मेरे पास। हाँ, हाँ। फिर अचानक से वो डॉल अपने आप नीचे गिर जाती है कल की तरह। और फिर नव्या ठान लेती है कि अब बारह बजते ही वो जागती रहेगी, सोएगी नहीं और पता करेगी कि ये क्या हो रहा है। दूसरे दिन जब रात को नव्या अपनी डॉल के साथ लेटी थी तो बारह बजने में बस कुछ ही वक्त बचा था और उसने सोने का नाटक किया। वो दूसरी तरफ मुड़ गई और उसने सोने का नाटक किया। और थोड़ी देर बाद वो परी की किसी के आने की आवाज़ आई। नव्या बहुत डर गई, लेकिन उसने पीछे नहीं मुड़ के देखा, वरना उस परी को पता चल जाता कि वो जाग रही है। और अचानक से ऐसा लगा कि डॉल को कोई लेके जा रहा है, डॉल को कोई लेके जा रहा है। और फिर जब उसने पीछे देखा तो डॉल गायब थी। वो बहुत डर गई और वो उठी और वो उठ के खड़ी हो गई। उसने उनकी बातें सुनी। उसने सुना कि परी कह रही है, अब मैं तुम्हें ले जाऊंगी और तुम हमेशा के लिए कैद हो जाओगी। अब मैं तुम्हें नहीं छोड़ूंगी। मुझे माफ़ कर दो, मैंने क्या बिगाड़ा है तुम्हारा? वैसे भी तुमने मुझे डॉल बना दिया है। मुझे मत मारो, मुझे मत मारो प्लीज़। ये बातें सुनकर डॉल नव्या को कुछ भी समझ नहीं आ रहा था। फिर उसके बाद वो उन दोनों के पास गई तो कल की तरह फिर से वो परी गायब हो गई। फिर उसके बाद नव्या ने घड़ी देखी कि अभी तो बहुत टाइम है। उसने अपनी डॉल से पूछने की कोशिश की, डॉल मुझे बताओ ये क्या हो रहा है? डॉल उसकी तरफ मुड़ी और उसने कहा, नव्या बहुत साल पहले मेरा एक राज्य था, लेकिन एक दिन एक बुरी परी जो तुम्हारे सामने थी वो आई। वो मुझसे जलने लगी कि मेरे पास इतना अच्छा राज्य है और वो परी है, इसके बावजूद उसके पास कुछ नहीं है। उसके बाद मुझे उसने एक डॉल बना दिया, तब से मैं डॉल हूँ। और अगर तुम मुझे ठीक करना चाहती हो तो तुम्हें मेरे पुराने महल में जाकर उस परी को मारना होगा, तभी मैं पहले जैसी हो सकती हूँ। ये सुनकर नव्या बहुत डर गई और देखते देखते डॉल अपने आप गिर गई। और अब उसने ठान लिया कि वो पुराने महल में जाकर उस परी को सबक सिखाएगी। और दोस्तों, आगे क्या होता है इसको जानने के लिए आपको part 3 का इंतज़ार करना होगा। और अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो अपने दोस्तों के साथ लाइक, दोस्तों के साथ शेयर करें और इस वीडियो को लाइक करें। बाय।